कौन कहता है रोशनी सिर्फ चिरागों से होती है, बेटियां भी घरों में खूब उजाला करती हैं। मेरे साथ देश की बेटी, हम सब की लाडली और bhagalpur की शान राहिबा अनवर हैं। राहिबा अनवर bhagalpur की हैं और ये माउंट कार्मेल स्कूल में सिक्स क्लास में पढ़ती हैं। अब इसमें खास क्या है? खास है राहिबा पश्चिम बंगाल के आसनसोल में आयोजित नेशनल डांस स्पोर्ट्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल यानी स्वर्ण पदक जीती हैं। इतना ही नहीं, राहिबा अनवर ने वहां पर बिहार का प्रतिनिधित्व भी की और इनका जो है चयन इंटरनेशनल डांस स्पोर्ट्स चैंपियनशिप के लिए हुआ है। तो ये बहुत बड़ी बात है, खासकर राहिबा जितनी छोटी आपकी उम्र है और इस उम्र में वहाँ पर जाकर स्वर्ण पदक यानी गोल्ड मेडल जीत गई।
सबसे पहले सभी बड़ों को नमस्कार। मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मैंने गोल्ड मेडल जीता। इसमें मेरी पूरी फैमिली ने बहुत सपोर्ट किया, यहाँ तक कि मेरे बड़े भाई बॉबी मिस्टर रोबो ने भी, जो कि मेरे कोरियोग्राफर हैं, उन्होंने भी बहुत सपोर्ट किया।
राहिबा, आप की जितनी छोटी उम्र है, आप सिक्स क्लास में पढ़ती हैं, बच्चे यहाँ पर ये डिसीजन लेने की उनकी जो समझ है वो शक्ति जो है डिसीजन लेने की नहीं होती है, लेकिन आपने ये कदम जो डांस की ओर अपना रुख मोड़ा, ये आपका डिसीजन था या फिर आपके फैमिली का?
ये मेरा डिसीज़न था। मेरी फैमिली बहुत सपोर्टिव है तो उन्होंने सपोर्ट किया, लेकिन मैं चाहती हूँ कि पढ़ाई भी साथ साथ में चले।
मैं भी चाहूँगा कि राहिबा अपने क्षेत्र में, डांस के क्षेत्र में आगे बढ़ें और bhagalpur का नाम रोशन करें। एक सवाल और, मेरा छोटा सा सवाल होगा कि आप bhagalpur में पली बढ़ी, यहाँ की हैं, तो bhagalpur में आपको कभी ऐसा नहीं लगा कि जब मैं डांस के क्षेत्र में जाऊंगी या डांस करूंगी तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा ऑप्शन नहीं है आगे बढ़ने के लिए, तो यहाँ पे आपको लगता है कि कुछ कमी है?
अपना bhagalpur भी बहुत सुंदर है, लेकिन जितने भी टैलेंटेड लोग हैं यहाँ पे उनके लिए ऑप्शंस बहुत कम है। तो मैं चाहती हूँ कि यहाँ पे ऑप्शंस बढ़े और पीपल हेल्पफुल बने उनके लिए और उनको सपोर्ट करे कि वो बड़े स्टेज पे जाके अपने टैलेंट का प्रदर्शन करें।
तो कहीं ना कहीं जो है ऑप्शन की कमी शहर में है। और अच्छे आपने अच्छा ये बात कहा आपने कि यहाँ पर पीपल जो है वो हेल्पफुल बने, क्योंकि हम जब अपने बच्चों को घर में ही ऑप्शन दे देंगे तो वो बाहर क्यों जाएंगे, क्योंकि फिर वो बाहर जाते हैं, वहाँ पर उनको मुश्किलों परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो अच्छी बात कही आपने। एक सवाल और मेरा होगा आपसे कि आज bhagalpur में बहुत सारे ऐसे कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं, खासकर टैलेंटेड बच्चों के लिए। डांस हो गया, इससे पहले सिंगिंग का था और होता रहता है अपने शहर में। तो आपने क्षेत्रीय स्तर पर कभी परफॉर्मेंस किया या फिर वहाँ से पुरस्कार जीता या फिर डायरेक्ट आप आसनसोल चली गई?
नहीं, मैंने bhagalpur में भी बहुत सारे खिताब जीते हैं। डायरेक्ट मैं नहीं गई, मैंने पहले bhagalpur लेवल पे ट्राई किया, फिर मैं गई।
एक सवाल और मेरा होगा आपसे, जल्दी जल्दी में हम लोग सवाल जवाब कर लेते हैं। आज आप silk TV पर हैं और काफ़ी सारे लोग आपको देख भी रहे हैं, तो मैं चाहूँगा कि जो बच्चे शहर के हैं, जो माता पिता हैं, उनके जो चाहते हैं कि मेरे बच्चे जो है वो डांस में जाएं या फिर सिंगिंग में जाएं और वो गोल्ड मेडल जीतें जैसे आपने जीता है, तो उन माँ बाप के लिए जो कि अपने बच्चे को सिर्फ पढ़ाई के लिए ही बोलते हैं, नहीं आपको पढ़ाई करनी है, अगर बच्चे बोलते हैं कि नहीं मुझे डांस करना है, मुझे सिंगिंग गाना है, तो माँ बाप जो है उनको रोकते हैं।
मतलब कि दोनों चीज़ को साथ में लेके चलो। मैं नहीं कह रही सिर्फ डांस करना है तो डांस करो, पढ़ाई करना है तो पढ़ाई करो, दोनों चीज़ को साथ में लेके चलते तो अच्छा होता है।
आ, तो आपने दोनों चीज़ को साथ लेकर चल रहे हैं।
जी।
तो फिर आप अभी डांस में आगे निकल गई, तो मैं भी चाहूँगा कि जो बच्चे माँ बाप हैं वो अपने बच्चे पर इस चीज़ का दबाव ना नहीं बनाएं कि सिर्फ आपको पढ़ाई करना है, क्योंकि अभी के दौर में आधुनिकता का दौर चल रहा है और इसमें सफलता का कोई जो है शॉर्टकट नहीं है। बच्चे अगर खेल रहे हैं तो खेल में भी वो नाम कमा सकते हैं, वो वहाँ पर भी महारत हासिल कर सकते हैं, आपका अपने परिवार का, अपने शहर का, अपने देश का नाम रोशन कर सकते हैं। एक अंतिम सवाल होगा राहिबा आपसे, कि आप silk TV पर हैं और शहरवासी जितने भी लोग आपको देख रहे हैं उनसे आप क्या कहना चाहेंगे? आपका अगला जो है, आप जो है इंटरनेशनल डांस स्पोर्ट्स चैंपियनशिप के लिए आप चयनित हुई हैं, आप देश से बाहर यानी विदेश में अपने देश को रिप्रेजेंट करेंगी आप।
खुशी तो बहुत है, लेकिन ये आप लोगों के वजह से हो पाया और आपके आशीर्वाद हम पे बनाए रखें ताकि मैं आगे जाके भी वापस आऊँ तो खुशखबरी के साथ गोल्ड मेडल लेके आऊँ।
बिल्कुल, तो हम आपको बता दें कि राहिबा अनवर मेरे साथ थीं और ये पश्चिम बंगाल के आसनसोल में नेशनल डांस स्पोर्ट्स चैंपियनशिप में ये गोल्ड मेडल जीती हैं और इनका चयन जो है वो इंटरनेशनल डांस स्पोर्ट्स चैंपियनशिप के लिए इनका चयन हुआ है। आप हमें silk TV पर देख रहे हैं, मेरा नाम विकास कुमार सिंह है। मैं भी चाहूँगा कि राहिबा अनवर से हमारा ये बातचीत कैसा लगा आप हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर हमें ज़रूर बताइएगा। बहरहाल हमारा ये video देखने के लिए शुक्रिया।